दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। और दोस्तों, हम पढ़ रहे थे राजस्थान का भूगोल और हमारा टॉपिक चल रहा था राजस्थान की झीलें। और दोस्तों, मैंने अभी तक राजस्थान की झीलों से संबंधित दो वीडियो ऑलरेडी अपलोड कर रखे हैं और प्रत्येक वीडियो में मैंने आपको 20 क्वेश्चन करवाए हैं जो कि प्रीवियस ईयर एग्जामों में पूछे गए हैं। इसके अलावा आपके आगामी एग्जामों की दृष्टि से जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो भी मैंने इस क्वेश्चन सीरीज में इंक्लूड किए हैं, तो आप ज़रूर इन क्वेश्चन सीरीज को देखिएगा, आपको ज़रूर फायदा होगा। और दोस्तों, ये जो आपका टॉपिक ख़त्म होने के बाद अगर इस टॉपिक से कोई भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में आता है तो आप ज़रूर फोड़ के आएंगे इस क्वेश्चन को। तो दोस्तों, ये सीरीज राजस्थान की सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाली है और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और सिलेक्टेड क्वेश्चन इस क्वेश्चन सीरीज में आपको देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों, आज की इस क्लास की हम शुरुआत करते हैं। पहला क्वेश्चन देखिएगा कि राजस्थान में खारे पानी की झीलें सर्वाधिक किस जिले में हैं? तो दोस्तों, राइट आंसर होगा नागौर। यानी राजस्थान में सर्वाधिक खारे पानी की झीलें नागौर जिले में हैं। और नागौर जिले की अगर हम बात करें कि नागौर जिले की कौन कौन सी प्रमुख झीलें हैं तो नाम आता है डीडवाना, कुचामन, नावा, काछोर, ऐसी कुछ झीलें हैं। इसके अलावा बहुत सारी और झीलें हैं नागौर में। इसी कारण राजस्थान का सर्वाधिक खारे पानी की झीलों वाला जिला है नागौर। नेक्स्ट देखिएगा, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर ऑप्शन। बयालीस नंबर क्वेश्चन दोस्तों देखिएगा कि गड्डीसर झील कहाँ स्थित है? अलवर, जैसलमेर, बीकानेर, सीकर। तो गड्डीसर झील जैसलमेर जिले में स्थित है, आपको याद रखना है। और इसके अलावा आपसे अगर पूछ लिया जाए कि अमर सागर झील कहाँ पे है, अमर सागर झील, तो ये भी दोस्तों आपकी जैसलमेर जिले में स्थित है। तो गड्डीसर झील और अमर सागर झील दोनों ही जैसलमेर जिले में स्थित है। अगला क्वेश्चन तिरालीस नंबर क्वेश्चन, सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, स्टार मार्क कर लीजिएगा इस क्वेश्चन को कि सांभर झील को रामसर साइट कब घोषित किया गया? उन्नीस सौ अठहत्तर, उन्नीस सौ इक्यासी, उन्नीस सौ तिरासी, उन्नीस सौ नब्बे। तो दोस्तों सांभर झील को रामसर साइट 1990 में घोषित किया गया और दोस्तों ये राजस्थान की दूसरी रामसर साइट थी। अब आप पूछेंगे कि राजस्थान की पहली रामसर साइट कौन सी थी, तो अभी हम बात कर लेते हैं रामसर साइटों पे, यानी राजस्थान की कौन कौन सी रामसर साइट है। तो राजस्थान में दो ही रामसर साइट है, अब दोनों कौन कौन सी हैं तो देखिएगा। राजस्थान की पहली रामसर साइट थी घना पक्षी विहार भरतपुर और इसको कब घोषित किया गया? एक अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यासी। दूसरी रामसर साइट सांभर झील, इसको कब घोषित किया गया? तो तेईस मार्च 1990। दोनों तारीखें बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों और आपको याद रखना है, ठीक है। स्क्रीनशॉट आप ले लीजिएगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा ये क्वेश्चन है दोस्तों कि इनमें से कौन सी नदी सांबर झील में नहीं गिरती? यानी सांबर झील में बहुत सारी नदियां गिरती हैं, आपको बताना है कि इन चारों में से एक नदी है वो सांबर झील में नहीं गिरती है। बात करें मेथा, जिसको दोस्तों मेंढा भी कहा जाता है, यानी इसका नाम कहीं मेथा मिलता है तो कहीं मेंढा मिलता है। तो दोस्तों ये तो सांबर झील में गिरती है। और इसके बारे में एक इंपॉर्टेंट बात याद रखिएगा, जो ये मेंढा या मेंथा आपकी झील है, सॉरी नदी है, ये सांबर झील में सर्वाधिक लवण की मात्रा लाती है। याद रखिएगा कि सांबर झील में सर्वाधिक लवण लाने वाली नदी कौन सी है? तो मेंथा या मेंढा नदी। बात करें डाई, तो दोस्तों डाई नदी सांबर झील में नहीं गिरती है। राइट आंसर होगा बी नंबर ऑप्शन। अब डाई की दोस्तों बात करें तो ये अजमेर से इसका उद्गम होता है और खारी, डाई और बनास तीनों का राजमहल टोंक में संगम बनता है, त्रिवेणी संगम बनता है, वो भी आप याद रखिएगा। ठीक है, राजमहल टोंक में कौन सी तीन नदियों का संगम बनता है? तो खारी और डाई और बनास, याद रखिएगा। खारी नदी की बात करें तो दोस्तों ये खारी नदी है वो अलग है, वो खारी नदी अलग है। एक खारी नदी है वो बनास की सहायक नदी है जो बिजराल ग्राम पहाड़ियों से निकलती है राजसमंद से, ठीक है, और राजमहल टोंक में आके बनास में मिलती है। और एक खारी अलग है, ये दोस्तों सांबर झील में आके गिरती है। तो याद रखिएगा सांबर झील में जो नदियाँ गिरती हैं उनमें मेथा हो गई, खारी हो गई, खंडेला हो गई और रूपनगढ़ हो गई। चार झीलें, सॉरी चार नदियाँ हैं वो आपको याद रखनी है, मेथा, खारी, खंडेला और कौन सी नदी, रूपनगढ़। चार नदियां हैं वो सांबर झील में गिरती है, जबकि डाई राइट आंसर होगा, डाई नहीं गिरती है। नेक्स्ट देखिएगा कि सांबर झील में कौन सी नदी द्वारा सर्वाधिक लवण की मात्रा लाकर जमा की जाती है। अभी मैं आपको बता रहा था कि जो मेंथा नदी है वो सांबर झील में सर्वाधिक लवण की मात्रा लाती है। बी नंबर ऑप्शन राइट होगा। नेक्स्ट देखिएगा, सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, किस झील को देवली तालाब के नाम से जानते हैं? पिछोला झील, आना सागर झील, फतेह सागर झील, पुष्कर झील। तो दोस्तों याद रखिएगा जो देवली देवली तालाब झील के नाम से फतेह सागर झील को जाना जाता है। सी नंबर ऑप्शन राइट होगा। और दोस्तों अगर मैं आपसे पूछ लूं कि फतेह सागर झील जो कि उदयपुर जिले में स्थित है, इसका निर्माण किसके द्वारा करवाया गया, तो आप सारों के दिमाग में फतेह सिंह का नाम आएगा। लेकिन दोस्तों याद रखिएगा फतेह सागर झील का निर्माण है वो जय सिंह के द्वारा करवाया गया था। ठीक है, कब करवाया गया? तो दोस्तों 1688 में। और दोस्तों इसके बाद में फतेह सिंह के द्वारा इसका पुनर्निर्माण अठारह सौ अट्ठासी में करवाया गया और तब से इस झील को फतेह सागर झील के नाम से जाना जाने लगा। और दोस्तों याद रखिएगा फतेह सागर झील को कैनोट बांध भी कहा जाता है। इसके किनारे भारत की प्रथम सौर वेधशाला भी संचालित है। ठीक है, तीन बातें मैंने आपको इंपॉर्टेंट बताई, आपको याद रखनी है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, ये आ गया कि उदयपुर में स्थित सौर वेधशाला किस झील पर स्थित है? तो दोस्तों भारत की प्रथम सौर वेधशाला किस झील के किनारे संचालित की जा रही है? तो फतेह सागर झील। अभी मैंने आपको बताया सी नंबर ऑप्शन राइट होगा। और ये दोस्तों कब स्थापित की गई? तो 1975 में, यानी 1975 में अहमदाबाद की एक संस्था थी, उसके द्वारा, उसके सहयोग से भारत की प्रथम सौर वेधशाला है वो फतेह सागर झील के किनारे स्थापित की गई। आप साथ साथ में नोट करते जाइएगा जो भी मैं बातें बोल रहा हूँ, इंपॉर्टेंट बातें हैं एग्जाम की दृष्टि से। अगला क्वेश्चन, ये भी क्वेश्चन दोस्तों एग्जाम में पूछा गया है, यानी जो प्रीवियस ईयर एग्जाम हुए हैं उनमें पूछा गया है कि सेकंड ग्रेड 2011 में ये क्वेश्चन पूछा गया था कि राजस्थान की कौन सी झील से प्राप्त नील हरित शैवाल से नाइट्रोजन युक्त खाद्य पदार्थ प्राप्त होते हैं। तो दोस्तों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मोती झील, यानी राइट आंसर होगा मोती झील। मोती झील में दोस्तों नील हरित शैवाल पाए जाते हैं और इन्हीं नील हरित जो शैवाल है इनसे नाइट्रोजन युक्त खाद प्राप्त होती है, खाद्य प्राप्त होता है एक प्रकार से। ठीक है, याद रखिएगा मोती झील, इसका निर्माण किसने करवाया दोस्तों, ये आपको बताना है कमेंट में। यानी मोती झील जो कि भरतपुर जिले में स्थित है, इसका निर्माण किसने करवाया। और मोती झील मैं आपको बता देता हूँ, इसे भरतपुर की जीवन रेखा कहा जाता है। मोती झील को भरतपुर की जीवन रेखा कहा जाता है। और दोस्तों इस झील का निर्माण किसने करवाया और किस नदी पे करवाया, ये भी आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा। और दोस्तों यहाँ से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा गया था कि नील हरित शैवाल से नाइट्रोजन युक्त खाद्य पदार्थ किस झील से प्राप्त किए जाते हैं, तो मोती झील। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन कि भारत के कुल नमक उत्पादन का सांभर झील में कितना उत्पादन होता है। राजस्थान पुलिस कांस्टेबल 2020 में क्वेश्चन पूछा गया था, इसका राइट आंसर था 8.7%। अब दोस्तों दो बातें हैं कि भारत के कुल नमक का सांभर कितना उत्पादन करता है, यानी सांभर झील कितना उत्पादन करती है, तो 8.7%। और राजस्थान के कुल नमक उत्पादन का सांभर झील कितना उत्पादन करती है, तो लगभग 80%। याद रखिएगा दोनों आंकड़े। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा, पचास नंबर क्वेश्चन दोस्तों देखिएगा, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि राजस्थान की वह झील कौन सी है जहाँ सर्दियों में राजहंस, जिन्हें हम फ्लेमिंगोज कहते हैं, पक्षी बड़ी संख्या में आते हैं। ये क्वेश्चन वनरक्षक 2013 के एग्जाम में पूछा गया था, तो राइट आंसर होगा सांभर झील। सांभर झील में या सांभर झील के किनारे सर्दियों में बड़ी संख्या में उत्तरी एशिया से राजहंस या फ्लेमिंगोज आते हैं, याद रखिएगा। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सांभर झील के बारे में है, स्टार मार्क कर लीजिएगा कि रियासत काल में सांभर झील के नमक पर कौन सी रियासतों का साझा अधिकार था। तो दोस्तों जब मुगल काल था तो उसमें मुगलों का इस झील पर अधिकार था, लेकिन बाद में ये अधिकार जयपुर और जोधपुर के द्वारा मुगलों से छीन लिया गया और इस पर साझा अधिकार हो गया जयपुर और जोधपुर का। ठीक है, याद रखिएगा, सांभर झील पर रियासत काल में जयपुर और जोधपुर का अधिकार था, इससे पहले मुगलों का अधिकार था। और दोस्तों रियासत काल में ही जयपुर और जोधपुर के द्वारा बाद में ये अंग्रेजों को लीज पर दी दी गई। ठीक है, कौन सी झील? सांभर झील। अब देखिएगा, नेक्स्ट देखिएगा, ये क्वेश्चन आ गया कि अंग्रेजों ने सांभर झील को लीज पर कब लिया था। मैंने आपको अभी बताया कि सांभर झील पर पहले मुगल काल में मुगलों का अधिकार था, रियासत काल में भी हम बात कर सकते हैं, लेकिन बाद में मुगलों से जयपुर और जोधपुर ने अधिकार कर लिया और उनका साझा अधिकार था। और बाद में दोस्तों अंग्रेजों ने सांभर झील को इन रियासतों से यानी जयपुर और जोधपुर से लीज पर ले लिया। अब लीज पर कब लिया तो याद रखिएगा 1817 में। 1817 ईस्वी में अंग्रेजों ने सांभर झील को लीज पर ले लिया। नेक्स्ट देखिएगा, किस झील से नमक मोरली झाड़ी पद्धति से बनाया जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, जो पंचपदरा झील है बाड़मेर में, ठीक है, यहाँ पे एक जाति है खारवाल। कौन सी जाति है? खारवाल। और ये दोस्तों खारवाल जाति मोरली झाड़ी पद्धति से नमक तैयार करती है, याद रखिएगा। सी नंबर ऑप्शन इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला प्रश्न इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन 27 फरवरी 2023 यानी जो रीट मेंस का एग्जाम हुआ था उसमें पूछा था कि पंचपदरा झील का विस्तार लगभग कितने वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में है। तो दोस्तों आपको बताना है, ऑप्शन आपके सामने है 26 वर्ग किलोमीटर, 30 वर्ग किलोमीटर, 25 वर्ग किलोमीटर या 50 वर्ग किलोमीटर। तो दोस्तों पंचपदरा झील का विस्तार 25 वर्ग किलोमीटर में है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, स्टार मार्क कर लीजिएगा। अभी जो पीछे फरवरी में जो एग्जाम हुआ था रीट मेंस का उसमें पूछा गया था। नेक्स्ट देखिएगा, ये द्वितीय श्रेणी अध्यापक 2017 में पूछा गया था कि निम्न में से कौन सी लवणीय झील नहीं है, यानी एक है वो मीठे पानी की झील है, उसका नाम आपको बताना है। डीडवाना दोस्तों खारे पानी की झील है। पंचपदरा अभी दोस्तों हम बात करके आए हैं, बाड़मेर में है, खारवेल जनजाति मोरली झाड़ी से नमक बनाती है। अब नमक बनाती है तो इसका मतलब ये खारी झील है तभी तो नमक बनेगा, तो ये भी है। काबोद ये भी दोस्तों खारे पानी की झील है। और दोस्तों आपको बताना है कि काबोद किस जिले में है, ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। और बात करें कोलायत तो दोस्तों ये मीठे पानी की झील है जो कि बीकानेर जिले में है। तो राइट आंसर हो जाएगा आपका बी नंबर ऑप्शन। यहाँ पे कोलायत झील है वो एक लवणीय झील नहीं है। नेक्स्ट देखिएगा, ये क्वेश्चन दोस्तों आर एस 2010 में पूछा गया था झीलों से संबंधित, और ये क्वेश्चन डिलीट कर दिया गया था क्योंकि दोस्तों ऑप्शन आप पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा और क्वेश्चन क्या कह रहा था कि निम्न में से एक सही नहीं है, यानी तीन सही है एक सही नहीं है। तो दोस्तों पहला कथन हम पढ़ते हैं कि राजस्थान के पश्चिमी भाग में सामान्यतः खारे पानी की झीलें हैं। तो दोस्तों हम मान सकते हैं कि राजस्थान का जो पश्चिमी भाग है, मरुस्थलीय भाग है, और यहाँ पे ये जो टेथिस सागर का अवशेष है तो यहाँ पे झीलें पाई जाती है। दूसरा जो कथन देखिएगा कि सांबर झील भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की झील है। ये कथन दोस्तों गलत है। चिल्का झील भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की झील है। तो यहाँ पे ये कह रहा है सांबर झील, तो ये गलत कथन था। और उसके बाद में एक कथन चौथा आप देखिएगा कि राजसमंद झील उदयपुर से चौंसठ किलोमीटर दूर है और ये उदयपुर जिले में स्थित है। ये कथन भी गलत था, तो इस कारण दोस्तों ये क्वेश्चन डिलीट किया गया था। ये क्वेश्चन ऐसे में मैंने उठा लिया क्योंकि ये क्वेश्चन पूछा गया था और ये बाद में डिलीट हो गया था। नेक्स्ट देखिएगा, भीम सागर स्थित है। जेएन सिविल डिग्री 2020 में ये क्वेश्चन पूछा गया था, भीम सागर स्थित है, यानी भीम सागर झील किस जिले में स्थित है। ये क्वेश्चन दोस्तों मैंने पहले भाग में आपको करवाया होगा कि मैंने आपको बताया था कि ऑप्शन में भीम सागर का नाम आया था, तब मैंने आपको बताया था कि भीम सागर झील झालावाड़ जिले में स्थित है। तो डी नंबर ऑप्शन इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन कि बेड़च नदी किस झील से होकर गुजरती है? तो दोस्तों बेड़च नदी जो गोगुंदा पहाड़ियों से निकलती है और उदयपुर में ये उदय सागर झील से बहती है और इसको उद्गम पर आयड़ कहा जाता है। जब ये उदय सागर झील से आगे निकलती है तो इसको बेड़च कहा जाता है। तो ये उदय सागर झील से गुजरती है। नेक्स्ट देखिएगा, ये क्वेश्चन रीट लेवल सेकंड 2021 में पूछा गया था कि राजस्थान में मीठे पानी की सबसे बड़ी झील है। तो दोस्तों राजस्थान की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है वो जयसमंद झील है, जिसे हम ढेबर झील बोलते हैं। गोमती नदी का पानी इस झील में आता है और ये उदयपुर में स्थित है। तो राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर ऑप्शन। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दोस्तों कि राजस्थान की सबसे बड़ी कृत्रिम यानी मानव निर्मित झील निम्नलिखित में से कौन सी है? ये क्वेश्चन दोस्तों रीट 2018 में पूछा गया था। उसके बाद में ये क्वेश्चन फिर से रिपीट हुआ राजस्थान पुलिस 2020 में। और दोस्तों राजस्थान की सबसे बड़ी कृत्रिम झील है वो जयसमंद झील है जो कि उदयपुर में है और यही राजस्थान की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील भी है। दोनों फैक्ट याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन और आज का अंतिम क्वेश्चन जो कि कृषि पर्यवेक्षक 2019 में पूछा गया था कि कौन सी झील जग मंदिर व जगनिवास के लिए प्रसिद्ध है। तो आप सभी जानते हैं दोस्तों जग मंदिर और जगनिवास किस झील में स्थित है? तो पिछोला झील उदयपुर में स्थित है। जग मंदिर जिसका निर्माण 1620 में करण सिंह ने प्रारंभ किया और सोलह सौ इक्यावन में जग सिंह प्रथम ने पूर्ण किया। और जग जगनिवास की बात करें तो जगनिवास दोस्तों जगत सिंह सेकंड के द्वारा बनवाया गया। तो याद रखिएगा इंपॉर्टेंट सारे क्वेश्चन मैंने आपको करवाए और ये थी आज की हमारी क्लास राजस्थान की झीलों से संबंधित बहुत ही इंपॉर्टेंट और ये राजस्थान की झीलों का तृतीय भाग था जिसके अंतर्गत हमने 20 और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन किए और इसी प्रकार दोस्तों हमने 60 क्वेश्चन और इसके अलावा मैंने बहुत सारे क्वेश्चन आपको बोल बोल के बताए। इसके अलावा हम कह सकते हैं कि 100 प्लस क्वेश्चन अभी तक तीन भागों में हमने कर लिए हैं। और दोस्तों अगर मैं आपसे कहूँ कि राजस्थान की झीलों से संबंधित अगर क्वेश्चन आपके एग्जाम में आता है तो आप ज़रूर उस क्वेश्चन को फोड़ के आएंगे, तोड़ के आएंगे। यह मेरा वादा है आपसे, क्योंकि मैं सारे क्वेश्चन सेलेक्टेड और इंपॉर्टेंट आपके लिए लेकर आया।
और दोस्तों ये मेहनत आपको कैसी लगी आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा। और अगर आपको ये मेहनत अच्छी लगी तो एक लाइक तो बनता है दोस्तों, लाइक कर दीजिएगा। और दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।